ethics को समझने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कुछ बेसिक टर्म्स को समझना। तो आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम ऐसी ही एक टर्म को समझेंगे जिसका नाम है Belief. मगर उसको समझने के पहले कुछ और बेसिक टर्म्स को भी देख लेंगे, जैसे ऑब्जेक्टिविटी, सब्जेक्टिविटी, एब्स्ट्रैक्ट एक्सेट्रा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग एब्स्ट्रैक्ट टर्म को समझते हैं। ये एब्स्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? आपने बहुत बार देखा होगा कि ये चीज़ बहुत एब्स्ट्रैक्ट है, मतलब कि ये समझ नहीं आ रही है, ये बहुत वेग है। तो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट का मतलब होता है वो चीज़ें जिसे हम अपने फाइव सेंसेस के थ्रू फील नहीं कर सकते। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ऑनेस्टी, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लव। आप लोगों ने मूवीज़ का वो डायलॉग या फिर वो गाना तो सुना ही होगा, तू मुझे चाहे ना चाहे ये तेरे बस में तो है, मैं तुझे चाहूँ ना चाहूँ ये मेरे बस में नहीं। तो यहाँ पे बेसिकली वो एक एब्स्ट्रैक्ट चीज़ को बताने की हमें कोशिश कर रहा होता है, बस हम उसे समझ नहीं पाते हैं। ठीक है, वो हमें ethics से पढ़ा रहा होता है। तो बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट का मतलब things which we can't feel through our five senses, जैसे लव, जैसे हैप्पीनेस, जैसे ऑनेस्टी एक्सेट्रा। ऐसे आपके मन में कौन-कौन से एग्जाम्पल्स आ रहे हैं वो चैट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताना। चलो, इसके बाद आती है ऑब्जेक्टिविटी और सब्जेक्टिविटी। अब इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, ऑल्दो बहुत सेंसिटिव मुद्दा है, बीफ। आपने देखा होगा कि हमारी सोसाइटी में बीफ जो है वो एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल मुद्दा है। ऑफकोर्स ये बात है क्योंकि हिंदुइज्म में जो गाय है उसे माता की तरह पूजा जाता है, मगर वहीं सदर्न स्टेट्स में उन्हें खाया भी जाता है। तो यहाँ पे वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन की डिबेट में शुरू करना नहीं चाह रहा हूँ, मगर यहाँ पे अगर बीफ को देखा जाए और एक हिंदू व्यक्ति से भी पूछा जाए जो गाय माता की पूजा करता है, और उससे पूछा जाए कि बताओ बीफ जो होता है वो प्रोटीन में रिच होता है बहुत ज़्यादा या नहीं होता है, तो क्या वो उसे मना कर सकता है? जवाब है नहीं। क्यों? क्योंकि वो एक फैक्ट बेस्ड बात है, राइट। तो इसे कहते हैं ऑब्जेक्टिव। वहीं अगर उस चीज़ को कोई अपने धर्म से जोड़ के, या मैं कहूँ अपने खुद के एक अलग पर्सपेक्टिव से जोड़ के देख रहा है, तो उसका ये पर्सपेक्टिव अगर आता है कि गाय हमारी माता है क्योंकि मैं हिंदू हूँ, तो ये एक सब्जेक्टिव बात हो गई। समझ लो, सब्जेक्टिव का मतलब है कि जो चीज़ आपके लिए अच्छी है, जैसे अगर मैं सदर्न स्टेट में रहता हूँ, मुझे बीफ पसंद है, लेट सपोजिटली, तो आपका जो ये सब्जेक्टिव आंसर होगा वो अलग होगा और मेरा जो सब्जेक्टिव आंसर होगा वो अलग होगा। ठीक है, इसे कहते हैं सब्जेक्टिविटी। और ऑब्जेक्टिविटी में दोनों व्यक्ति का आंसर, भले वो नॉर्थ में रह रहा हो या वो साउथ में रह रहा हो, वो आंसर एक ही आएगा कि प्रोटीन में रिच है तो है। I hope so कि ऑब्जेक्टिविटी और सब्जेक्टिविटी में भी आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं समझना Belief को। ये Belief क्या होता है? देखो, Belief को भी समझने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप एक और टर्म का मतलब समझ लो जिसका नाम है कॉग्निशन या कॉग्निटिव एबिलिटी। आपने बहुत बार सुना भी होगा, बहुत बार पढ़ा भी होगा। अब इस कॉग्निशन का मतलब होता क्या है? कॉग्निशन का मतलब एक ऐसी प्रोसेस जिसके थ्रू हमारी नॉलेज और हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है हमारे दिमाग में। तो कॉग्निशन का जो सीधा मतलब है वो जुड़ता है हमारे दिमाग, हमारे माइंड से। मैं फिर रिपीट करता हूँ, कॉग्निशन एक प्रोसेस होती है। ये प्रोसेस किसको इम्पैक्ट कर रही है? हमारे माइंड को। कैसे इम्पैक्ट कर रही है? कॉग्निशन क्योंकि एक ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग हम डेवलप करते हैं हमारे दिमाग में। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी दिमाग से हम हमारे सारे काम करते हैं और काम करने का मतलब है हम एक्शन लेते हैं। और जब हम एक्शन लेते हैं तो लोगों को हमारा बिहेवियर समझ में आता है कि अच्छा इसका बिहेवियर ऐसा है। तो कहने का ये मतलब है कि हमारा जो दिमाग है वही हमारा बिहेवियर शोकेस करेगा क्या? जवाब है हाँ। और इसी दिमाग से हम एक्शन लेंगे क्या? एक्शन लेने का मतलब यहाँ पे डिसीजन भी लिख सकता था क्या मैं? जवाब है हाँ, कि अपने माइंड से ही हम डिसीजन लेंगे। तो वहाँ पे जो कॉग्निटिव एबिलिटी है, मतलब कि ऐसी प्रोसेस जिसके थ्रू हमारी अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज डेवलप हुई है, कहाँ पे? हमारे माइंड में, जिसके थ्रू हम एक्शन या डिसीजन ले रहे हैं, यही हमारा सोसाइटी में बिहेवियर दिखा रहा है। तो ये चेन अगर आपने समझ ली तो आपको दूसरी चेन समझने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी जो इसके प्रीडिसेसर है। वो ये है कि जो Belief है, Belief ये फंडामेंटल आइडिया होता है। Belief का मतलब होता है अगर मुझे कोई चीज़ लगती है तो वो लगती है। अब उसके बहुत सारे कारण हैं कि मुझे वो ऐसी क्यों लगती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि मैं जिस घर में पैदा हुआ वहाँ पे मेरे पेरेंट्स साफ़ सफाई को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे शुरू से। तो मैंने जिस दिन से आंखें खोली मैंने ये देखा कि साफ़ सफाई ज़रूरी होती है। तो मुझे हमेशा यही लगेगा कि साफ़ सफाई होनी बहुत ज़रूरी है, ये मेरा Belief बन जाएगा, राइट। वहीं अगर किसी ने ये देखा है कि घर पूरा गंदा पड़ा रहता है तो उसका Belief क्या हो जाएगा कि यार घर तो गंदा ही होता है, घर को साफ रखने की कोई ऐसा ज़रूरत होती नहीं है, राइट। तो Belief जो है वो एक ऐसा फंडामेंटल आइडिया है जो हमारे कॉग्निटिव सिस्टम को डेवलप करता है। अब आपको समझ में आया कि मैंने आपको इसके आगे की कनेक्टिविटी पहले क्यों दी थी। अब आप इस पूरी पिक्चर को खुद से जमा लोगे कि Belief वो फंडामेंटल आइडिया है जो हमारे कॉग्निटिव सिस्टम को बहुत सारा इनपुट प्रोवाइड करता है। यही वो कॉग्निटिव सिस्टम है जिसके थ्रू हमारा माइंड काम करता है और यही वो माइंड है जिसके थ्रू हमारा बिहेवियर सेट होता है। मतलब कि अब हमारा बिहेवियर हो, हमारा एटीट्यूड हो, जितनी भी चीज़ें चलेंगी वो सब कहाँ से चलेंगी? वो चलेंगी Belief से, ठीक है। तो Belief वो फंडामेंटल आइडिया है जो हमारे कॉग्निटिव सिस्टम को, जिसके थ्रू हमारा दिमाग चलता है, उसको इनपुट प्रोवाइड करता है। अच्छा, अब ये जो Belief है, ये Belief आता कहाँ से? ये Belief आता है, जैसे मैंने बताया, फ्रॉम आवर बर्थ। और कैसे आता है? क्या ये इंटरनली हमें दिया जाता है? जवाब है नहीं, ये हमें हमारी फैमिली देती है। इवन ये हमें हमारी सोसाइटी, जैसे आपने देखा होगा कि जब भी आप किसी भजन, किसी कीर्तन में जाते हो, या मैं कहूँ आप कभी भी अपने सोसाइटी में सोसाइटल फंक्शंस अटेंड करते हो, वहाँ पे आपने देखा होगा कि हमेशा ग्रोथ की बात चलती है कि देखो उसका बच्चा कहाँ पहुँच गया, तो आपको समझ में आता है कि नहीं यार, ग्रोथ जो है वो ज़रूरी होती है। सोसाइटल स्टेटस के लिए हम क्यों तड़पते रहते हैं, हमको क्यों आईएएस बनना है, यही तो चाहिए ना। तो यहाँ पे हमारा जो Belief सिस्टम है वो डेवलप किया जा रहा है, और वो कौन कर रहा है? एक्सटर्नल एजेंसीज। हमें बताया जा रहा है कि आईएएस जो होता है वो बहुत बड़ा आदमी होता है, तभी वहीं से तो हम एस्पायर होते हैं ना। तो हमारा जो Belief सिस्टम आया वो कहाँ से आया? वो यहाँ से आया कि नहीं यार सही में बड़ा आदमी होता है, ठीक है। भले वो जाके हमें बाद में पता चले कि ये जो आईएएस होते हैं वो तो नेता के पैर पड़ रहा है रोज़ सुबह उठते ही, खैर, मगर आपका जो सबसे पहला Belief सिस्टम डेवलप होगा वो कैस क्या हुआ सोसाइटी से कि आईएएस बहुत बड़ा आदमी होता है और बहुत अच्छी पोस्ट होती है और बहुत लाइकिंग होती है और बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है उसको, ठीक है। तो Belief जो है वो बर्थ से नहीं हुआ है, मगर जहां आपका बर्थ हुआ है, जैसे जिस फैमिली में, वहां से आपका Belief सिस्टम बनना चालू हो जाता है, या मैं कहूँ सोसाइटी, या मैं कहूँ मीडिया एक्सेट्रा। तो यहाँ पे आपका Belief डेवलप होना शुरू होता है। तो अब मान लो कि मुझे बचपन से मेरे पेरेंट्स ने शक्तिमान दिखाया है, तो मेरा तो Belief यही रहेगा ना, जब तक कि कोई मुझे आके सच ना बता दे कि गंगाधर और शक्तिमान अलग हैं। मान लो मुझे वहीं तक के एपिसोड्स दिखाए गए हैं जहाँ पे गंगाधर और शक्तिमान एक ही हैं, ठीक है, तो मुझे तो यही लगेगा जब तक मुझे आके कोई सच ना बता दे, तो ये मेरा Belief बन जाएगा। I hope so कि आपको समझ में आया है Belief का मतलब क्या होता है। अब क्या ये Belief चेंज भी हो सकता है क्या? जवाब है हाँ, और यही चीज़ यहाँ पे मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मेरे Belief सिस्टम में, मतलब कि मेरे दिमाग में ऐसी चीज़ आ गई है बाय डिफ़ॉल्ट, किसी भी कारणवश, हो सकता है मैंने कहीं सुनी हो, मुझे सोसाइटी में किसी ने बताई हो, मीडिया में मैंने बहुत ज़्यादा देखा हो कि गोरा होना ही अच्छा होता है, और मान लेते हैं कि मेरे दिमाग में एक चीज़ बैठ गई कि गोरे लोग ही अच्छे होते हैं, राइट।
जैसे मान लो कि मैं ब्रिटिश काल में पैदा हुआ होता और मैं ब्रिटिश गवर्नर्स की, गवर्नर जनरल्स की रोज़ बातें सुनता, रोज़ सुबह न्यूज़ में उठ के, तो मुझे तो विश्वास हो जाता कि गोरे लोग अच्छे होते हैं, काले लोग हम तो बेकार हैं। मगर ये Belief सिस्टम को बदला भी जा सकता है। अच्छा, तो अब उस Belief को कैसे बदले हम? जैसे आप जब एडवर्टीज़मेंट देखते हो, राइट? अब एडवर्टीज़मेंट्स हो सकता है कि आपने देख लिया हो कि गोरे लोग अच्छे होते हैं, मगर उसी एडवर्टीज़मेंट के थ्रू अगर आपको सही चीज़ बताई जाए या किसी भी दूसरे मीडियम के थ्रू आपको साइंस बताया जाए कि नहीं ये जो कलर होता है वो तो ज्योग्राफी पे डिपेंड करता है या आपके जीन्स पे डिपेंड करता है, आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए, आपको प्रॉपर नॉलेज अगर दी जाए, तो क्या आपका ये Belief सिस्टम चेंज होगा क्या? सोच के देखो, जवाब है हाँ होगा। जब आपको पता चलेगा कि काले लोग, मतलब कि सदर्न इंडिया के जो बच्चे हैं वो कितना अच्छा चेस खेलते हैं, राइट? आपको जब पता चलेगा कि हाईएस्ट लिटरेसी रेट जो है वो केरला से है, जो सदर्न स्टेट है, मैक्सिमम लोग आपको काले मिलेंगे ज्योग्राफी के कारण, तो आपका ये Belief सिस्टम चेंज होगा या नहीं होगा कि गोरे लोग ही अच्छे होते हैं? ऑफ कोर्स चेंज होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि Belief system can be changed. जवाब है हाँ, हम ऐसा बोल सकते हैं, राइट? इसी के साथ यहाँ पे क्योंकि हम Belief पढ़ रहे हैं और हमने देखा कि Belief चेंज भी हो सकते हैं, तो क्या हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन ये आना चाहिए कि हर Belief को बहुत ही आसानी से बदला जा सकता है? जवाब है नहीं। सोच के देखो, आपके अंदर कुछ ऐसे Belief होंगे जो बहुत आसानी से बदले जा सकते हैं, मगर कुछ ऐसे Belief होंगे जो बहुत कोर हैं, आपके अंदर तक आपके दिमाग में बसे हुए हैं, which are tough to remove. जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो मेरे रिलीजियस Belief है, राइट, कि मुझे लगता है कि शिव जी पे बेलपत्र चढ़ाना ही चाहिए, ये मेरा एक कोर Belief है, राइट? मैंने हमेशा से वही देखा है, मैं एक रिलीजियस व्यक्ति हूँ, मैं रोज़ मंदिर जाता हूँ, अब वो मेरा कोर Belief है। आप मुझे आके कितना भी समझाओ, आप मुझे समझाओ कि बेलपत्र जो है वो यहाँ पे नहीं चढ़ाना चाहिए, यहाँ पे कचरा होता है, या आप मुझे समझाओ कि ये जो बेलपत्र है इसे हम पेड़ से तोड़ते हैं, पेड़ पे रहे तो कितना उस पेड़ को एडवांटेज होगा, फलाना ढिमका एक्सेट्रा, मैं उस चीज़ को नहीं मानूँगा, राइट? ये मेरा कोर Belief है कि नहीं बेलपत्र शिव जी पे चढ़ाना ही है। कुछ होते हैं पेरिफेरल Belief. अब ये जो पेरिफेरल Belief होते हैं इनको नॉलेज के थ्रू चेंज करना बहुत आसान होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो मुझे बहुत सारे अलग-अलग तरीके के Belief हो सकते हैं, जैसे इकोनॉमिकल Belief. अब मुझे हो सकता है लगता हो स्टार्टिंग में कि सारे अमीर लोग खुश रहते हैं, फिर मैं रेमंड के मालिक का केस देख लूँ जहाँ मैं मुझे पता चलता है कि उसने अपने माँ बाप को भी घर से निकाल दिया, उसने अपने वाइफ को घर से निकाल दिया, उसने अपने बच्चों को घर से निकाल दिया।
हो सकता है कि मुझे नीता अंबानी और मुकेश अंबानी के झगड़े के बारे में एक दिन पता चले कि अभी ये झगड़ चुके हैं तीन दिन, ये बात नहीं कर रहे तीन दिन से एक दूसरे के साथ। तो ये जो मेरा Belief था कि सारे अमीर लोग हमेशा खुश रहते हैं, ये ख़त्म हो जाएगा। जब मैं बहुत सारे अमीर लोगों के सुसाइड्स देख लूँगा तो भी ये मेरा Belief ख़त्म हो जाएगा कि नहीं यार, ये तो मैं गलत सोचता था, राइट। फिर कुछ पॉलिटिकल Belief हो सकते हैं मुझे। अब मान लो कि हमेशा से मैंने यही देखा है कि मोदी जी भगवान का रूप है, मुझे बचपन से यही सिखाया गया है, लेट सपोजेडली, तो मुझे तो वही लगेगा, राइट, वो मेरा Belief बन जाएगा धीरे धीरे। तो ये एक पॉलिटिकल Belief है। अब ये सोच के देखो आप कि ये Belief हटा पाना आसान है या टफ है। अगर मुझे कोई सही बताए कि मोदी जी की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं वो ठीक नहीं है, या कोई ऐसा बताए कि देखो मोदी जी जो हैं वो डिक्टेटोरियल पाथ पे चल रहे हैं, डिक्टेटरशिप स्टैब्लिश कर सकते हैं, वो मीडिया के सामने आके किसी को कोई बात नहीं बताते हैं, ये एक्सेट्रा, तो मेरा Belief चेंज हो सकता है? जवाब है हाँ हो सकता है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो एक सोशल Belief मेरा हो सकता है। जब मैं बहुत ज़्यादा सोशलाइज आदमी हुआ करता था तो मुझे हो सकता है ऐसा लगता हो कि यार सारे रिश्तेदार तो अच्छे ही होते हैं। फिर मैंने आईएएस की प्रिपरेशन शुरू करी, तब मुझे समझ में आया कि ये तो धोखा हो गया मेरे साथ। समझ रहे हो आप बात को? तो यहाँ पे आप लोगों ने अभी तक Belief में क्या क्या पढ़ा, मैं इसको एक बार समअप कर देता हूँ। हमने अभी तक Belief में ये देखा कि Belief जो होता है वो एक फंडामेंटल रिप्रेजेंटेशन होता है जिसके थ्रू हमारी कॉन्शियस बिल्डिंग होती है या कॉन्शियस डेवलप होता है। और कहाँ पे इम्पैक्ट करता है ये? हमारे माइंड पे इम्पैक्ट करता है। किस तरीके से इम्पैक्ट करता है? ये एक तरीके की फीलिंग को डेवलप करता है। किस तरीके की फीलिंग को डेवलप करता है? हमें कोई चीज़ अच्छी लगेगी या हमें कोई चीज़ बुरी लगेगी। अच्छा, ये जो अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है, इसके पीछे कोई रैशनैलिटी है क्या या कोई साइंटिफिक एविडेंस है क्या? जवाब है नहीं। जैसा मैंने आपको बताया कि मुझे गोरे लोग अच्छे लगते हैं तो लगते हैं तो लगते हैं। अब वो क्यों लगते हैं नहीं पता था, जब तक नहीं पता था तो लगते थे अच्छे। अब जब पता चल गया तो हो सकता है कि ऐसा मेरे अंदर कोई रेशियल डिस्क्रिमिनेशन ना बचे कि नहीं यार गोरे भी अच्छे हैं काले भी अच्छे हैं, ठीक है। तो Belief होने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि उसके पीछे कोई रैशनैलिटी है, कोई रैशनैलिटी नहीं है, ठीक है। इसी के साथ हम बचपन से हमारे बिलीफ्स को डेवलप करते हैं, हमारे रिलीजियस Belief हो, हमारे पॉलिटिकल Belief हो, हमारे इकोनॉमिक Belief हो। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप खुद भी जनरेट कर सकते हो, राइट। इकोनॉमिक Belief में कई लोगों को लग सकता है गरीब लोग जो होते हैं यही चोरी करते होंगे। फिर जब आप बड़े बड़े मेहुल चौकसी, विजय माल्या जैसे लोगों के बारे में पढ़ते हो तो आपको लगता है नहीं यार ये गरीब से तो अमीर आदमी ज़्यादा खतरनाक है, चोरी कर करके ले आते हैं देश का पैसा। ये बिलीफ्स होते हैं बस, वो टाइम बाय टाइम चेंज हो सकते हैं अगर आपको सही नॉलेज, इन्फॉर्मेशन और साइंटिफिक एविडेंस के साथ में कोई कोई चीज़ बताता है तो, ठीक है।
तो इस तरीके से आपने अभी तक Belief क्या होता है इसको समझा, और आपने ये भी समझा कि किस तरीके से इसको बदला जा सकता है। आपने ये भी समझा कि कितने तरीके के Beliefs होते हैं, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल। आपने ये भी समझा कि ये जो Belief है इसी के थ्रू आपका बिहेवियर, आपका एटीट्यूड डिपेंड करेगा, और यहीं से आपकी वैल्यूज़ भी डिफाइन होना शुरू होती हैं, जो कि हम फ्यूचर लेक्चर्स में देखेंगे। तो उम्मीद करूंगा कि आपको Belief बहुत अच्छे समझ में आ गया। That's it from my side for this particular topic. In then keep shining, have good day.